फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस हम लोगों को स्केल की हेल्प से एक लाइन ड्रॉ करना है। टू सेंटीमीटर का यहाँ पर मैं एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप मैं आपको इस diagram को ड्रॉ करके दिखाने वाला हूँ। सिंपली आप मुझे फॉलो करते जाइए। अब आपको इससे थ्री सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर एक पॉइंट मार्क कर लेना है और इसी साइज़ का बिल्कुल सामने पैरेलल एक और लाइन ड्रॉ करना है। टू सेंटीमीटर का ही मैं यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूँ, बिल्कुल पैरेलल थ्री सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर। अब आप लोगों को यहाँ पर नीचे की तरफ एक सेंटीमीटर वन सेंटीमीटर पर यहाँ पर एक पॉइंट मार्क करना है और इसके सेंटर पॉइंट पर देखिए ये थ्री सेंटीमीटर का डिस्टेंस था, तो आप लोगों को सिंपली 1.5 सेंटीमीटर पर इसके सेंटर पे दोनों के बीचों बीच यहाँ पर एक पॉइंट मार्क कर दो, कनेक्ट कर देना है। हम सिंपली यहाँ पर ड्रॉ कर रहे हैं एक हेक्सागोन, इसकी सिक्स साइड्स हम ड्रॉ करेंगे। अब आप लोगों को ऊपर भी सेम करना है। ऊपर आप लोगों को यहाँ पर मैं देखिए बीच में 1.5 सेंटीमीटर पर एक पॉइंट मार्क कर लेता हूँ। देन आप लोगों को यहाँ पर वन सेंटीमीटर ऊपर एक और पॉइंट मार्क करके ज्वाइन कर देना है दोनों को। तो सेम मैनर में बेसिकली हम लोगों ने ड्रॉ किया एक हेक्सागोन। इतना कर लेने के बाद गाइज अब आप लोगों को इसके नीचे नीचे की तरफ वन से टू सेंटीमीटर का एक और लाइन ड्रॉ करना है और फिर उसके बाद आप लोगों को दोनों साइड, इसके लेफ्ट और राइट दोनों साइड आप लोगों को सेम तरीके से एक एक और हेक्सागोन ड्रॉ करना है, बिल्कुल कनेक्टेड। देखिए जैसे मैं कर रहा हूँ, टू सेंटीमीटर का यहाँ पर मैं ड्रॉ कर रहा हूँ इसे। फिर हम इससे इसे कनेक्ट कर देंगे और नीचे से भी हम क्लोज कर देंगे कनेक्ट करके। वन सेंटीमीटर रखना है इसके सेंटर पॉइंट से और कनेक्ट कर देना है। सेम हमें लेफ्ट हैंड साइड भी करना है यहाँ पर। तो गाइस ये हम लोगों ने थ्री ड्रॉ कर लिए हैं। अब आपको ऊपर वाले सबसे टॉप पे जो बना है उसके ऊपर वन सेंटीमीटर का एक लाइन ड्रॉ कर देना है एक्स्ट्रा। सेम आप लोगों को इनके नीचे करना है एंड पर वन सेंटीमीटर का मैं यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूँ। देन गाइस हम लोग को यहाँ पर थ्री सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर एक और यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर देना है। पूरा हेक्सागोन यहाँ पर अब हम नहीं बना रहे हैं। तो गाइस ये भी हमने इसका एंड ड्रॉ कर लिया है। मैंने इरेज करके डायरेक्टली ड्रॉ कर लिया है। वैसे ही आप लोगों को यहाँ पर राइट हैंड साइड भी करना है, एक हाफ हेक्सागोन ड्रॉ करना है।
तो ये देखिए मैंने ये भी ड्रॉ कर लिया। अब हम इसके ऊपर यहाँ पर जैसे हमने वन सेंटीमीटर का एक लाइन ड्रॉ किया था, सेम यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे। Then guys अब हम लोगों को यहाँ पर इसके ऊपर ड्रॉ करनी है एक और लेयर। आप लोग स्केल का भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप फ्री हैंड से ये ड्रॉ कीजिए, क्योंकि काफ़ी डिफिकल्ट हो जाती है ये लेयर जो हम लोग ड्रॉ कर रहे हैं इसके ऊपर। आप लोगों को जैसे यहाँ पर देखिए यहाँ तक मैं ले गया और हाफ पर ही हमें ड्रॉ करनी है, और बैक ले जाते हुए हाफ सेक्शन पर ड्रॉ करते हुए ये हमने कनेक्ट कर दी। तो देखिए इसने इस लाइन को हाफ कर ज्वाइन किया है और हाफ पार्ट पे आपको ऐसे ड्रॉ कर दिया, बिल्कुल फ्री एक, जैसे मैं कर रहा हूँ। सेम मैनर में आपको पूरे रीजन को कवर करना होगा। बहुत केयरफुली इसे ड्रॉ कीजिएगा, काफ़ी इसमें टाइम लग सकता है। अब जो यहाँ पर एंड पॉइंट है इसे भी हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर ये मैंने अपर रीजन ड्रॉ कर लिया है, इसकी आउटर लेयर आप वीडियो को यहाँ पर पॉज कर लीजिए और फिर उसके बाद इतना ड्रॉ कर लीजिए। फिर हम लोग नीचे का भी कर रहे हैं। मैं आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाला हूँ, वीडियो को बिल्कुल भी मैंने फास्ट नहीं किया है। अब हम यहाँ पर भी लेयर ड्रॉ कर रहे हैं, तो इसकी एक और एक्स्ट्रा लाइन हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं, फिर उसका उस पर लेयर ड्रॉ कर देंगे। इतना करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर के रीजन पर भी ड्रॉ कर लेना है एक और लेयर। अगर आपको किसी और diagram में problem हो तो आप मुझे comment box में ज़रूर बताइएगा, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। तो गाइस कुछ इस तरह से हमने इसे बेसिकली पूरा कंप्लीटली ड्रॉ कर लिया है। अब मैं इसे थोड़े टाइम के लिए प्ले कर देता हूं ताकि अगर आपका इनकम्प्लीट रहेगा तो आप लोग कंप्लीट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग फर्दर लेबलिंग करेंगे।
Then after guys हमारा लेबल diagram हो चुका कंप्लीट। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें। ऐसी ढेर सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलेगा। और अगर आपको किसी और चीज़ से problem हो तो आप मुझे comment box में ज़रूर बताइएगा।